दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं edubagicha। तो दोस्तों हम लोगों ने विटामिन का पार्ट वन को देख लिया था, जिसमें हम लोग vitamin A, vitamin B, C, D, E और के के बारे में जाना था और उससे संबंधित उसके साइंटिफिक नेम को जाना था, उससे संबंधित उसके डिजीज़ के नाम को जाना था और सबको एक ट्रिक के माध्यम से याद भी किया था। तो आइए हम आज विटामिन B-COMPLEX के बारे में जानेंगे। तो देखिए विटामिन B-COMPLEX जो है, सबसे पहले B one, B two, B three, B five, B six, B seven, B nine और बी ट्वेल्व, इतना विटामिन B-COMPLEX होता है। यहाँ बी फोर नहीं होता है, बी एट, बी टेन और बी इलेवन नहीं होता है। देखिए इसका मोस्टली यूज़ मेडिकल लाइन में ज़्यादा होता है, यानी मेडिसिन वगैरह बनाने में इसका यूज़ काफ़ी ज़्यादा होता है विटामिन B-COMPLEX का। ठीक है, आइए देखते हैं ये जो विटामिन B1 है, तो विटामिन बी कहिए या सिर्फ विटामिन B1 कहिए, दोनों बात एक ही है। तो विटामिन बी या फिर विटामिन B1, इसका केमिकल नेम कहें या फिर साइंटिफिक नेम कहें, ये होता है Thiamine. ठीक है, विटामिन B1 या विटामिन बी दोनों का होता है Thiamine. फिर विटामिन B2 की बात करें तो इसका केमिकल नेम होता है riboflavin, riboflavin. Vitamin B3 की बात किया जाए तो होता है niacin, इसको niacin कह सकते हैं या फिर इसको nicotinamide भी कह सकते हैं, nicotinamide. ठीक है, ये का ये, तंबाकू वगैरह में niacin या nicotinamide पाया जाता है। विटामिन B5 की बात करें तो pantothenic acid, केमिस्ट्री में आप लोग पेंट मीन्स फाइव पढ़े होंगे, तो इस पेंट मीन्स फाइव तो उससे याद हो जाएगा pantothenic acid. Vitamin B6 को कहते हैं pyridoxine, pyridoxine. Vitamin B7 को biotin कहा जाता है और इसको एक और नाम से जाना जाता है, vitamin H के नाम से जाना जाता है। तो vitamin H भी हो गया और ये बी सेवन का केमिकल नेम क्या हो गया, biotin भी हो गया। विटामिन B9 की बात अगर की जाए तो इसको Folic Acid कहते हैं, विटामिन B9 को Folic Acid कहते हैं और विटामिन B12 को cynocobalmin कहते हैं। ठीक है, तो ये तो हो गया इसका केमिकल नेम। अब रही बात कि इस केमिकल नेम को हम याद कैसे करेंगे, सबसे इम्पोर्टेंट बात तो यही है कि याद कैसे करेंगे। तो पहले तो इसको दो चार बार अच्छी तरह से पढ़ेंगे एकदम। पढ़ने के बाद हम एक ट्रिक देंगे और उस ट्रिक के ऊपर इसको बैठा करके और दो तीन बार रिवाइज कर लेंगे, याद हो जाएगा। तो आइए देखते हैं कि इसका क्या ट्रिक बनता है। देखिए यही ट्रिक है हम लोग का।
नॉन फोल्डेबल। देखिए थारिनी ने पापी बाई से नॉन फोल्डेबल बारह कंबल खरीदे। ये ट्रिक हो गया, थारिनी ने पापी बाई से नॉन फोल्डेबल बारह कंबल खरीदे। अब इसमें देखिए ये थ से क्या हो जाएगा, थायमीन, री से क्या हो जाएगा, ये riboflovin, नी से क्या हो जाएगा, niacin, niacin कहिए या फिर nicotinamide कहिए। ये पा से हो जाएगा pantothenic acid, pantothenic acid. इस पी से क्या होगा, इस पी से हो जाएगा आपको pyridoxine, pyridoxine. बाई से हो जाएगा biotin, biotin. उसके बाद हो जाएगा ये नॉन, नॉन फोल्डेबल से हो जाएगा, नॉन फोल्डेबल से हो जाएगा आपका Folic Acid. देखिए फोल्डेबल से फॉलिक और नॉन से नाइन, यानी बी नाइन को Folic Acid कहते हैं, Folic Acid. बारह कंबल, यहाँ बारह कंबल यानी बी ट्वेल्व और कंबल से हो जाएगा कोबालमीन, क्या हो जाएगा, कोबालमीन। कोई दिक्कत इसमें? अब इसको बस रिलेट करके हमको याद रखना है, इसलिए हमने एक ट्रिक बनाया, थारिनी ने पापी बाई से नॉन फोल्डेबल बारह कंबल खरीदे, ये ट्रिक हो गया। अब देखिए इसमें थ से थायमीन, री से riboflovin, नी से niacin, पा से pantothenic acid, पी से pyridoxine, बाई से biotin, नॉन यानी विटामिन नाइन से फोल्डेबल यानी Folic Acid, बारह कंबल यानी बी ट्वेल्व कोबालमीन, cynocobalmin होता है ना। तो ऐसे करके हम इसको याद करेंगे, ठीक है। अब हम देखेंगे ये हमारा vitamin B complex हो गया, ये उसका केमिकल नेम और साइंटिफिक नेम हो गया। यहाँ हम ट्रिक के माध्यम से इस सारे चीज़ों को रिलेट करके मतलब याद भी कर लिए। अब समझेंगे कि इस vitamin B complex के जो इतने सारे कॉम्प्लेक्शन दिख रहे हैं, इससे इसकी लैक होने से, इसकी कमी होने से कौन-कौन सी डिजीज हो सकती है और उस डिजीज़ का नाम क्या-क्या हो सकता है, उसके बारे में हम लोग आइए देखेंगे।
अब ये देखेंगे कि ये जो विटामिन B complex है, ये विटामिन B complex से कौन-कौन से डिजीज होते हैं। तो देखिए विटामिन बी और बी वन तो एक ही है, पहले भी हम लोग बता चुके हैं। बी वन से Beri-Beri होगी, तो Beri-Beri क्या है? Skin disease. ऑलमोस्ट इतना समझिए कि इसमें से मैक्सिमम जो है स्किन डिजीज से ही रिलेटेड है, विटामिन बी से, ठीक है। तो इससे स्किन डिजीज हो जाएगी, Beri-Beri कहेंगे। विटामिन बी टू की बात करें तो इससे होती है Cheilosis बीमारी, ओष्ठ विदरता कहते हैं, जिसमें कि ओष्ठ वगैरह मतलब ओठ जो है उसका कट जाना, उसका फटा हुआ होना, ये सब इसके सिम्टम्स हैं। इसकी दूसरी बात की जाए तो ये डीएनए के निर्माण में मदद करता है, विटामिन बी टू, जिसको riboflovin कहेंगे, ये डीएनए के निर्माण में हेल्प करता है। तीसरी विटामिन बी थ्री की बात किया जाए, niacin की, तो इसकी कमी से Pellagra रोग होता है। ये Pellagra क्या है? Pellagra होता है त्वचा संबंधी रोग, दस्त होता है इसमें, उल्टी वोमिटिंग वगैरह होता है, और इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात भ्रम हो जाना होता है, ठीक है। भ्रम का हो जाना विटामिन बी थ्री से संबंधित है। विटामिन बी फाइव की बात करें तो डर्मेटाइटिस, डर्मेटाइटिस नामक डिजीज होता है, जिसको हम लोग एक्जिमा कहते हैं, जिसमें खुजली हो जाता है, जलन हो जाता है, उस संबंधित एरिया पे, जिस एरिया पे ये हुआ है वहाँ पे घाव हो जाना, ये सब उसके लक्षण हैं। विटामिन बी सिक्स की बात की जाए तो एनीमिया रोग होती है उससे। तो एनीमिया तो समझते ही हैं, खून की कमी, या फिर उसको क्या बोलते हैं, हीमोग्लोबिन की कमी भी कह सकते हैं, आरबीसी की भी कमी कह सकते हैं, आयरन की भी कमी कह सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें एनीमिया से संबंधित है। विटामिन बी सेवन की बात की जाए तो पारेस्थेसियस नामक एक डिजीज होती है जो कि झुनझुनी उत्पन्न करती है बॉडी में, यानी बेचैनी उत्पन्न करती है, उससे संबंधित लकवा भी होता है और डिप्रेशन भी इसी से संबंधित होता है विटामिन बी सेवन से, या फिर इसको vitamin H भी कहते हैं। तो vitamin H से भी ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। ये अगर देखा जाए तो इसकी मात्रा जो है सल्फर में काफ़ी ज़्यादा होती है। सल्फर में एक एलिमेंट है, सल्फर एक तत्व है, उसमें ये सब विटामिन बी सेवन की मात्रा अधिकतम होती है। विटामिन बी नाइन की बात की जाए तो एनीमिया डिजीज होती है, और विटामिन बी ट्वेल्व की भी बात की जाए तो इसकी भी कमी से एनीमिया नामक डिजीज होती है, लेकिन विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। तो इससे रिलेट भी करेंगे हम लोग, कोबालमिन इसका साइंटिफिक नेम पढ़े थे, cynocobalmin, तो कोबाल्ट से ही कोबालमिन इसको रिलेट कर लेंगे, ठीक है। अब देखेंगे कि ये डिजीज नेम तो हो गया, फिर ये कैसे हम लोग इस डिजीज़ नेम को कैसे याद रखेंगे, इसको हम लोग देखते हैं कि इस डिजीज़ नेम को भी तो याद रखना ज़रूरी है। तो इस डिजीज़ के नेम को हम लोग कैसे याद रख सकते हैं, एक ट्रिक के माध्यम से समझते हैं। हाँ, तो इसका ट्रिक है, देखिए कितना इम्पोर्टेंट ट्रिक है, इसको समझते हैं। बीबी चिल्लाएगी पागल देरी से आने पर, बीबी चिल्लाएगी पागल देरी से आने पर 9 से 12 आना ही आना है। मतलब कोई किसी की बीबी है जो कोई हस्बैंड घर से बाहर गया है तो उसी पे एक ट्रिक बना दिया गया है जिससे कि ये सारे चीज़ याद रहेगी। तो देखिए बीबी से क्या हो जाएगा, बीबी से हो जाएगा Beri-Beri, Beri-Beri हो जाएगा बीबी से। चिल्लाएगी, चिल्लाएगी से देखिए Cheilosis, सी एच से है इसलिए भले ही इसका उच्चारण भले क से है लेकिन यहाँ सी एच से लेकर हम लोग देखेंगे तो चिल्लाएगी से हो जाएगा Cheilosis, ठीक है। पागल से क्या हो जाएगा, पागल से देखिए तो Pellagra हो जाएगा, पागल से हो जाएगा आपका Pellagra. फिर देरी से हो जाएगा डर्मेटाइटिस, देरी से क्या हो जाएगा डर्मेटाइटिस। अब देखते हैं आने पर, आने से एनीमिया, एनीमिया पर से क्या होगा पारेस्थेसिस, पारेस्थेसिस 9 से 12 यानी विटामिन बी नाइन और विटामिन बी ट्वेल्व, आना आना यानी एनीमिया, और फिर यहाँ भी एनीमिया। देखिए अब आइए समझते हैं। बीबी चिल्लाएगी पागल देरी से आने पर 9 से 12 आना ही आना है, ये ट्रिक हो गया। बीबी से हो गया Beri-Beri जो कि विटामिन बी वन का बात है। चिल्लाएगी सी Cheilosis या कैली, Cheilosis बोलते हैं तो विटामिन बी टू की बात हो गई। पागल से हो गया Pellagra, यहाँ है विटामिन बी थ्री। देरी से, देरी से ले लेंगे डर्मेटाइटिस जो विटामिन बी फाइव है जिसको एक्जिमा कहते हैं। आने पर एनीमिया देख लेंगे यानी विटामिन बी सिक्स हो गया। तो देखिए या विटामिन बी वन हो गया, ये B two, B three, B four, sorry B four नहीं होता है, बी फाइव, यहाँ हो गया बी सिक्स, ये बी सेवन पैरेस्थेसियस जो biotin है बी सेवन पर नौ से बारह, यानी विटामिन बी नाइन और बी ट्वेल्व, ये हो गया विटामिन बी नाइन और ये हो गया विटामिन बी ट्वेल्व, ठीक है। आने पर नौ से बारह, आना से एनीमिया, फिर आना से एनीमिया, यानी बीबी चिल्लाएगी पागल देरी से आने पर नौ से बारह आना ही आना है, ठीक है। अब हम लोग समझ गए, ये विटामिन B-COMPLEX भी समझ गए बहुत ही अच्छा से। मतलब अब इसको आप लोग रिवाइज करना है, रिवाइज करके दो से तीन बार रिवाइज करेंगे, ट्रिक का यूज़ करेंगे, ऑटोमेटिक ये याद हो जाएगा हमेशा के लिए, ठीक है। और इसको, अ, अपने दोस्तों में शेयर करना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, ठीक है। और हो सके तो कमेंट्स भी करना है, क्योंकि आप लोग के कमेंट्स देख करना हमको और हम लोग और एनर्जेटिक होते हैं, जिसके चलते और भी अच्छा से और भी मतलब एनालिसिस कर कर के इस वीडियो को बनाया जाता है, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.